इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। IPCA MMF 500 tablet immunosuppressant नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। प्रत्यारोपण के बाद आपके शरीर को किसी अंग, यानी कि जैसे किडनी, हृदय या यकृत को अस्वीकार करने से रोकने के लिए इसका उपयोग अन्य दवाओं के साथ किया जाता है। यह आपके शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को दबाने का काम करता है ताकि यह नए अंग पर हमला न करे। आप IPCA MMF 500 tablet की मात्रा लेते हैं और इसे कितनी बार लेते हैं, यह आपके प्रत्यारोपण के प्रकार पर निर्भर करता है। इस पर अपने डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें। आपको इसे खाली पेट लेना चाहिए, भोजन से कम से कम एक घंटे पहले या भोजन के दो घंटे बाद। इसे पूरी तरह से निगल लें, इसे कुचलें, चबाएं या तोड़ें नहीं। अधिकतम लाभ पाने के लिए नियमित रूप से दवा लें और अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहें। उपचार तब तक जारी रहेगा जब तक आपको अस्वीकृति को रोकने के लिए इसकी आवश्यकता होती है। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, उल्टी, दस्त, पेट दर्द, सिरदर्द, उच्च रक्तचाप और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की संख्या में परिवर्तन है। आपको सामान्य से अधिक संक्रमण हो सकते हैं क्योंकि दवा प्रतिरक्षा प्रणाली को दबा देती है। इस कारण से कुछ कैंसर विकसित होने का भी खतरा बढ़ जाता है। त्वचा कैंसर के खतरे को कम करने के लिए धूप में अपने जोखिम को सीमित करें और सनस्क्रीन का उपयोग करें। इस दवा के संभावित दुष्प्रभावों की एक लंबी सूची है। आपको अपने डॉक्टर से उनके बारे में पूछना चाहिए और किन संकेतों पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि उनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं और उन्हें तत्काल चिकित्सा की आवश्यकता होती है। IPCA MMF 500 tablet जन्म दोष और गर्भपात का कारण बन सकता है, इसलिए यदि आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इसे न लें। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए यदि आपको संक्रमण के कोई लक्षण हैं या यदि आपको कोई अप्रत्याशित चोट या रक्तस्राव है। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं। आपके रक्त कोशिकाओं की संख्या और आपके रक्त में शर्करा और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा में किसी भी परिवर्तन की जांच के लिए आपके नियमित परीक्षण होंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।